हलो एब्रिवान, तो इस मन्थ हमारे पास में कंपनी ने बहुत सारे ओफ़र्स लाँच किये हैं, जिसमें हमारे दो बुनांजा ओफ़र हैं, फिर्स है हमारा व्यूटी बुनांजा एंड सेक्ड है हमारा बिस्निस बुनांजा, तो दौनम में क्या डिफरेंस है, बहुत सार लोगों को अभी ये clear नहीं हुआ है तो समझ लेती हैं सबसे पहले हम beauty bonanza के बात करते हैं जो start हो रहा है हमारा जुलाई बंख से और end होगा हमारा दिसंबर मंख में और ये beauty bonanza and business bonanza same criteria है जुलाई से लेके दिसंबर तर तो इसमें beauty bonanza में क्या है ये जैसे आपने इस महीने join किया है जुलाई मंथ में जुलाई अबस्ट and September तीर महीने आपको क्या करना है suppose that आपने जुलाई मंथ में 5000 रुपे का आडर लगाया अबस्ट मंथ में भी आपने 5000 रुपे का आडर लगाया आप September 1 में भी आपने 5000 रुपे का आडर लगाया ये एक sample एक example बोल रही हूं में आप 5000 से कम का भी आडर लगा सकते हैं लेकिन यूटी बनान्जा में रहने के लिए कम से कम 3000 रुपे का आडर होना चाहिए उससे कम की आडर पे आपको कोल भी benefit नहीं मिलेगा तो 5585 टोटल एमाउंट होता है हमारा 15,000 रुपे फान दस तीन महीने हम ओडर लगाते हैं 15,000 आप 44,000 का भी ओडर लगाते हैं तो जो भी टोटल एमाउंट निकल के आता है वो एमाउंट को हम यहाँ पे एड कर देंगे September के बास जब हमारा 4th मन्त होता है October 15,000 पे हमें मिलेगा 20% का कमिशन तो 15,000 का 20% कमिशन होता है 3,000 रुपीस October में जब हम अपना आडर लगाते हैं चाहे हम वो 3,000 का लगाएं चाहे वो 4,000 का लगाएं चाहे 5,000 का लगाएं इस एमाउंट का 50% एमाउंट हम इसमें से माइनस कर लेंगे तो 3,000 का 50% होता है 15,000 रुपे October में आप 3,000 रुपे का आडर लगाते हैं तो आपको सिर्फ 15,000 रुपे पे करने होंगे बाकी के 3,000 में से 15,000 हमने यूज़ कर लिए बाकी के 15,000 रुपे आप अपना November मन्थ और December मन्थ में रिडीम कर सकते हैं तो ये हमारा आफ़र है जिसे हम बोलते हैं व्यूटी बॉनांजा 5,000 से लेकि 3,000 रुपे तक का आडर हम लगा सकते हैं लेकि 3,000 से कम का आडर नहीं होना चाहिए 3 महीने continue आप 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 आडर लगाते हैं 20% आपको मिल जाता है उसका commission उस commission का 50% amount आप अपने 4th मन्त की आडर में यूज़ कर सकते हैं और उसके बाद बाकी का amount आप 9 बर दिसंबर में कभी भी redeem कर सकते हैं Suppose that जुलाई में आपने entry की September में आपके 3 महीने ओवर हो जाते हैं तो October 9 बर दिसंबर में आप वापस इस प्रोग्राम में entry कर सकते हैं I hope beauty bonanza clear हो गया होगा अब हम business bonanza की बात करते हैं So beauty bonanza हो गया हमारा यहां तक clear अब business bonanza में क्या है यहां पे हमें बहुत सारे gift मिल रहे हैं AC है, refrigerator है, washing machine है, LED TV है बहुत सारे बड़े बड़े gift हैं लेकिन वो कैसे मिलेंगे तो यह भी हमारा जो प्रोग्राम है वो हमारा July to December है तो July, August, September, October, November and December यह 6 महीने का हमारा प्रोग्राम है जुलाई से स्टार्ट हो रहा है, यह हमारे personal recruitment पे हमें gift मिलेगा suppose आपने जुलाई में 5 लोगों को join किया एक, दो, तीन, चार, एंड पाच इस first में, इस first बंदी ने जुलाई में 50 BP का order place किया अगस्त में यह 60 BP का order place करते हैं September में 70 का करते हैं, October में 80 का करते हैं, 90, November में 50 का करते हैं, December में 70 का करते हैं यह second मंदी ने first month 50 BP का किया, second month 40 BP का किया, फिर 60 BP का किया, फिर उन्होंने कोई भी order नहीं डाला थर्ड जिसको जॉइन किया है, उसने first month 40 BP का order डाला, फिर 50 का डाला, फिर 70 का डाला, फिर 80 का डाला, 150 का डाला, 100 का डाला इसी तरीके से यह लोग भी अपना अपना order डालते हैं तो आपको क्या होगा, आपको मिलेगे rewards point, जैसे जैसे आपके जो भी बंदे आप जिनको जॉइन करते हूँ, और जो अपना order डालते हैं, continue 6 महीने तक, वो total BP काउंट होंगे, as a reward point जैसे यह 50 BP किया, यह आपको मिल जाएगा 60 BP किया, यह मिल जाएगा 70 किया, यह मिल जाएगा 100, 50, 70 लेकिन यह second वाली जो गंदी है, उसने first month 50 BP दिया, लेकिन second month इनोंने 40 BP किया, तो यह आपको नहीं मिलेगा, नहीं आपको यह मिलेगा 50 से नीचे नहीं चाना चाहिए 50 से अगर नीचे जाता है तो उसके बाद वो भले कितनी भी BP का ओरडर लगाए वो rewards point में count नहीं होगा यहाँ पर उन्होंने first monthी 40 BP लगा दिया है 50 नहीं लगाया तो फिर यह नीचे वाले rewards point में count नहीं होगे तो आप कोसिस कीजिए कि 50 BP से नीचे नहीं जाना चाहिए 50 BP से उपर चला जाए जैसे ही 50 BP से नीचे जाता है उसके बाद के rewards point आपको नहीं मिलते है और 6 महीने में जितने भी rewards point आपकी collect होते है जुलाई में आपने 5 लोगों को join किया हो सकता है अगस्त में आप 7 लोगों को join करें सैप्टमबर में आप 3 लोगों को join करें तो जितने rewards point आपके collect होते हैं उस हिसाब से आपको gift मिलता है 2000 से उपर से rewards point से start हो रहे है and 6000 तक rewards point है and in rewards point के जरिए आप अपने लिए expensive gift qualify कर सकते हैं इसमें AC से लेकर card तक आपको मिल रही है तो ये जो bonanza है ये new members से लेके पुराने members तक हर कोई इसको qualify कर सकता है हर कोई इसमें part ले सकता है तो सबसे पहले beauty bonanza qualify कीजिए 3000 तक का order लगा के and उसके बाद आप recruitment पे concentrate कीजिए process कीजिए जितने भी लोगों को आप join करें वो कम से कम 50 पीपी का order लगाएं I hope ये आपको clear हो गया है so thank you so much for watching my video वीडियो पसंद आई तो like कर देना share कर देना and channel को subscribe कर देना thank you